हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाने जा रहे हैं SUGER FREE WATERMELON JUICE और watermelon mojito. Radhe Radhe दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Aapki Apni Rasoi में। तो देखिए कैसे बनाते हैं हम जूस और Mojito. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक लेमन लिया है जिसको मैं स्लाइसेस में कट कर लूँगी। सबसे पहले दोनों साइड के स्लाइस निकाल लूँगी मैं, उसके बाद बीच के पार्ट को स्लाइसेस में कट करूँगी। इसको हम garnishing में यूज़ करेंगे और जो साइड के पार्ट मैंने कट किए थे उनको हम क्यूब्स में कट कर लेंगे, जिसे हम अपने जूस में ऐड करेंगे। ये लीजिए लेमन कट के रेडी हो गया है दोस्तों। अब हम एक आधा तरबूज लेंगे। मैंने दो किलो का तरबूज लिया था और उसका आधा पार्ट कट किया है और इसमें से बीज निकाल दिए हैं और इसे क्यूब्स में कट कर लिया है। क्वांटिटी में ये एक किलो के आसपास तरबूज होगा दोस्तों। इसको जार में डालकर ब्लेंड कर लेंगे हम। ये देखिए मैंने जूस बना लिया है। इसमें से थोड़ा सा जूस हम अलग कर देंगे। मार्केट में पुदीना बहुत सस्ता मिल जाता है दोस्तों, पाँच रुपये की गड्डी, लेकिन रोज़ रोज़ फ्रेश पुदीना लाना पॉसिबल नहीं होता है। तो ये देखिए इस तरीके से आप एक बार पुदीना को लाइए और उसे पानी में डिप करके अपने फ्रिज में रख दीजिए और कम से कम आठ से दस दिन तक ये पुदीना बिल्कुल फ्रेश बना रहता है। और जब आपको यूज़ करना हो तो इसे तोड़िए और डालिए। ये देखिए चार पाँच पत्ते मैंने इसके लगभग तोड़ लिए हैं और इसको मैं जूस में ऐड कर दूँगी। हाफ टी स्पून मैंने black salt लिया है, पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। एक टीस्पून मैंने lemon juice लिया है और इसको दोबारा से ब्लेंड कर लेंगे हम। अब एक ग्लास लेंगे, इसके अंदर watermelon juice ऐड करेंगे। Watermelon juice ऐड करने के बाद दोस्तों इसको गार्निश करेंगे हम। ज़्यादा कुछ इसके अंदर मिलाना नहीं होता है। एक चम्मच के आसपास हम इसमें क्यूब्स ऐड कर देंगे वाटरमेलन के। थोड़ा पीने समय जब ये मुंह में चंक्स आएंगे तो अच्छे लगेंगे। एक नींबू की स्लाइस और मिंट लीफ के साथ हम इसे गार्निश कर देंगे। ये लीजिए रेडी हो गया है हमारा watermelon juice. मैंने कोई शुगर ऐड नहीं करा है इसके अंदर दोस्तों, बिल्कुल शुगर फ्री है ये एकदम। अगर आपको आपका तरबूज जो है मीठा कम लग रहा हो आपको, या ऐसा लग रहा हो कि उसमें मीठापन बहुत ही ज़्यादा फीका फीका सा महसूस हो रहा हो, तो आप इसके अंदर शुगर फ्री ऐड कर सकते हैं। चीनी का यूज़ ना करें। मैंने इस जूस को दोस्तों छाना नहीं है, फाइबर के साथ ही सर्व किया है। फाइबर हमारी हेल्थ के लिए, पेट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा करते हैं, इसलिए मैंने बिना छाने सर्व कर दिया है जूस को। जूस को अगर आप ठंडा ठंडा पीना चाहते हैं तो वाटरमेलन ठंडा कर लीजिए फ्रिज में, या जूस को बनाने के बाद आप पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दीजिए, लेकिन इसके अंदर आइस क्यूब का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें क्योंकि जूस का स्वाद बिल्कुल बेकार हो जाता है। और दोस्तों watermelon juice बनाने के बाद दस मिनट के अंदर आप इसे पी लीजिए। दस मिनट के बाद अगर आप इसे पीते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ख़तरनाक साबित हो सकता है। इस टिप्स को आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा, दस मिनट के अंदर इसे पी लीजिएगा। सेकेंड ड्रिंक बना रहे हैं दोस्तों watermelon mojito. बिल्कुल एकदम रिफ्रेशिंग ड्रिंक होती है।
अगर आप मार्केट में से पीने जाते हैं तो बहुत ही कॉस्टली बनती है ये, तो घर पे ही आप इसे बना के पी सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने एक बाउल लिया है, इसके अंदर लेमन के चंक्स लिए हैं मैंने, थोड़े से मिंट लीव लिए हैं, ऐसी होंगी क्वांटिटी में छः सात, और थोड़ा सा एक टेबल स्पून मैंने तरबूज लिया है और इसको मैं इसमें मडल कर लूँगी। मेरे पास मडलर नहीं था दोस्तों, तो इसलिए मैंने ग्लास में मडल नहीं करा, बाउल में ही कर लिया है। और अब ये मडल किया हुआ सारा सामान हम एक ग्लास के अंदर पोर कर देंगे, ग्लास में डाल देंगे इसको। उसके बाद इसके अंदर जो मैंने थोड़ा सा Watermelon जूस बचाया था वो ऐड करेंगे। उसके बाद हाफ़ टी स्पून में black salt ऐड करूँगी इसमें और हाफ़ टी स्पून मैं इसमें जीरा पाउडर ऐड करूँगी, इसका फ्लेवर थोड़ा अच्छा आता है। उसके बाद इसको मिक्स कर लें सही से दोस्तों। एक बार पहले मिक्स हो जाता है तो सभी चीज़ अच्छी से मिक्स हो जाती है। आइस क्यूब डालें इसमें, तीन चार आइस क्यूब डाली है मैंने। ग्लास की क्वांटिटी पे डिपेंड करेगा, ज़्यादा बड़ा ग्लास है तो ज़्यादा डालिए आप। अब मैं इसमें सोडा पोर करूँगी, हल्के हल्के सोडा डालिएगा, नहीं तो सोडा बाहर आ जाता है। स्लो स्लो करके सोडा को डालिए। ये देखिए ग्लास भर गया है, इसको एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे पूरी तरीके से और सब कुछ मिल जाएगा आपस में। ये लीजिए मिक्स हो गया है। अब थोड़ा सा सोडा और डालेंगे हम इसके अंदर। ये लीजिए ग्लास पूरा भर गया है। थोड़े से इसमें हम वाटरमेलन क्यूब्स डालेंगे। एक लेमन की स्लाइस लगाएंगे दोस्तों, एक वाटरमेलन की स्लाइस लगाएंगे इसमें और बीच में मिंट लीव लगाएंगे और इसको इस तरीके से गार्निश करेंगे। गार्निश करने के अपने अपने स्टाइल हैं, तरीके हैं दोस्तों, आप कैसे भी इसे गार्निश कर सकते हैं। विदाउट गार्निश भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। घर में पीना ही तो है दोस्तों, पेट में ही जाएगा। <laughs> इसलिए इसे बनाइए और पीजिए और बताइए कि आपको कैसी लगी। अब Mojito टिप्स है दोस्तों, पहले से नींबू और पुदीना को मसलना नहीं चाहिए, नहीं तो ये कड़वापन दे जाएगा आपको। हमेशा चिल्ड स्प्राइट और सोडे का इस्तेमाल करना और सभी सामग्री को अच्छे से मसलना ज़रूरी होता है। अगर आपके पास मडलर नहीं है दोस्तों तो आप मूसल या चम्मच का चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस तरीके से मैंने बाउल में कर लिया उसी तरीके से आप भी कर सकते हैं। मेरी वीडियोस आपको अगर थोड़ी भी पसंद आती है दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए। धन्यवाद।